द्वित्य सत्रम आपने पाठ नव सजीव अने तेमनी आसपास ना बागेक मा निवास्थान अने अनुकुलन विशे अभ्यास करीशू अहीं एक कोष्टक आप्यू छे जे तमारा पुस्तक मा थी लेवा माव्यू छे तेमा लख्यू छे के विविद विस्तारों मा जोवा मडता प्राणियों वनस्पती अने अन्य पदार्थोनी माहीती तमारे लख्वानी छे अव्याई को परती तारण पन काडी शको छो के जंगलमा रहता प्राणियों पर्वत्पर रहता रणमा रहता दरियामा के अन्यस्तडे रहता प्राणियों मा सर्खा पणू छे के काई जुदू छे ते तमे आ कोष्टक माती तारण काडी शको छो હવે દર્યામા વનસ્પતી અને પ્રાણિઓ બંને ઓહછે અને આ બને ક્શારીવ તેટલે के खारा पाणी मा रहता होई छे खारा पाणी मा उचर था होई छे मोटा था था होई छे के रहता होई छे हवे त्यामाना मोटा बागना पाणी मा ओगलेली हवानो उप्योग करे छे हाजे दर्या मा रहता वनस्पतियने प्राणियों छे इहाँ थी लागवे तो इ दर्या नी अंदर जे पाणी छे पाणी नी अंदर ओगलेली जे हवा छे एमा ती हवा मिलवी शकेश याने एवी रिते जीवी शकेश अवे रण मा जुई एंतो खुबाज उछु पाणी वही छे अने रणमा दिवसना समय खुबज गर्मी होई छे अने रात्रे खुबज ठंडी होई छे तमें यहां जोई शक्वा छो के रणनी अंदर स्पष्ट लकिव छे के रणमा दिवसे खुबज गर्मी होई अने रात्रे खुबज ठंडी होई छे अवेशूं थाई तो रण मा रहता प्राणियों अने वनस्पती ये तो रण नी रेती मों जीवे छे अने त्यां जिते स्वास ले छे तो ही लोकोने पण दिवस अने रात्रे बन्ने समय जुदी-जुदी आबोहवा आने वातावरन बन्नेनों सामनों करवो पड़तो वही छ अवे दरियों अने रण बन्ने खुबज जुदा विस्तारों छे अने आपने आ बन्ने विस्तारों मा खुबज अलग-अलग प्राणियों जुदा-जुदा प्राणियों जोई शकिये छिए खुबज अलग जोई शकिये छिए अवे दरिया अने रण बे अलग प्राकार ना विस्तारों छे अने तेमजे प्राणियों रहे छे तो रण नी वात करिये तो उंट अने दरिया मा वात करिये तो माचली तो दर्यानी अंदर माचली अने रण मा उँट आ बने अलग प्रकार ना प्राणियों नी विशेस्ताओ विशे आजे आपने चर्चा करवाना जीए तो उँटना शरीनी रचना तेने रण नी परिस्थितीमा टकी रहवामा मदद करेचे एवी जरीते माचली ना शरीनी विशिष्ट रचना तेने दर्यामा रहवा माटे पन मदद करेचे हवे उँटनी विशेस्ताओ जोईए के उँटनी पासे एवी कई विशेस्ताओ चे के जेना कारणे ते रण मा रही शके चे अथवा तो जीवी शके चे तो सवती पेला उँटने लामबा पग वई चे उँट गण उँचु वई चे एम तमे एना पग जोई शको चो बाजूनी आकरूती मके गणा बदा उँचा चे तेना तीशू थाए तो जे तेना शरीर ने रणनी रेतीनी गर्मी थी दूर राखे तेना शरीर तो गणो बदू उँचु वई खांके पग चे उँचा चे तो एना शरीर ने गर्मी थी बचा वी शके उँचा आने लामबा पग ने कारणे पची विजूशू चे एना शरीर मा तो तेवो खुबज ओछी मात्रा में मुत्रनो त्याग करे चे एटले एमने बो भारमवार पेशा करबानी जरूर पड़ती नती एटले मुत्रनो ओच त्याग करे चे पची त्यामनो मल थे शुखो अए छे एटले के मल नी अंदर बो पाणी नी हाजरी होती नती एकदम शुखो अई छे अने तेने पर्शेवपन थतो नथी तो आ बदी येना सरीर्नी विशेष्ता ओचे पची उट खुबज ओचा प्रमाण मा मुत्रनो त्याग करता होवा थी तेवो पाणी वगर गणा दिवसो सुधी चलावी शके चे पाणी वगर उट चे इगणा दिवसो सुधी क्यम इटले ही गणा बदा दिवस पाणी वगर चलावी शके अवे जो के रण मा तो पाणी वच्छु आई हवे उटेव प्राणी चे के जेना सरीर्मा पाणी नी मात्रानी जरूर खुब ओची छे इटले के सुरे खित आकार होई चे पची बिजू पाणी नी अंदर हलंचलन क करवा मों आ आकार तेने मदद रूप थाई छे यहनों आकार तमें जो ओचो आपणे आगड ना प्रक्रण में सिख्या था के आगड नी बाजु एने पाचड नी बाजु चप्टो एने वच्चे फुले लो ओई छे आ धारा रेखी आकार छे अन्ने ते आकार तेने पाणी म हलन चलन करवा माटे मदद रूप थाई छे पची बीजु चे के माचली ना शरीर उपर चिकणा भिंगडा होई छे एटले पाणी मों पलडी जती नती पची माचली ओने चप्टा मिन पक्ष अने पूँछडी होई छे बराबर तो एना कारणे शु थाए तो एने दिशा बदलवामा अने पाणी मा संतुलन राखवामा मदद मड़ी रहे छे आ अंगोने कारणे अने बीजु के पाणी मा ओगलेला ओक्सिजन न उप्योग करवा माटे तेनी पासे चुई एने केवामावेचे जालर आयने मदद करे छे एने स्वास लेवा माटे बार निकड़ू पड़े पाणी नी अंदर जे ओगलेला ओक्सिजन छे ए चुई द्वारा लई शके छे तो आ एना शरीर नी जुदी जुदी रचना अथवातो वेवस्थाने कारणे ते पाणी मा सरड ताथी जीवी शके छे आपने आगड़ जोयू के उटना शरीर माई वी रचना के वे विशेष्टाओ ते तेने रणमा टकी रेवा माटे उप्योगी छे तो आजे विशेष्टाओ छे तेने शुँ केवाई तो चुक्कस लक्षणों के आदतोनी हाजरी के जेना लिदे प्राणियों के वनस्पती तेमना विस्तरमा सारी रीते जीवामा मददूप थाई छे तेने अनुकुलन केवाई तो आगर जे बदा कारणों बताया इबदा कारणों माचली माटे माचली ना कारणों बताया उँट माटे उटना कारणों बताया के एनी रचना बताया तो आ बदाने केवाई छे अनुकुलन ब्राबर तो चुक्कस लक्षणों के आदतोनी हाज प्राणियों के वनस्पति त्यमना विस्तारमा जीवामा मददरूप थाईpole ुखई त्यने अनुखुलन के वामा आवे छे जो पूचा है के अनुखुलनो अनने अनुखुलनो मा उटना अनुखुलनो कया तो इरण मा कया विशेश कारण अथा तो विशेश व्यवस्ताने कारणे जीवी शक्ये चे ते तेना अनुकुलनों चे एविजरी ते पाणी मा माचली तो कई विशेश रचनाने कारणे ते पाणी मा जीवी शक्ये चे तो ते माचली ना अनुकुलनों चे तो जे विस्तारमा प्राणियों जीवन जीवता ओए ते तेनू निवास्थान चे उट चे इरण मरे चे तो रण हैनू निवास्थान माचली चे ए पाणी मरे चे तो पाणी हैनू निवास्थान चे यह बे शब्दो अगत्य नाचे एक अनुकुलन अने बिजु निवास्तान जे तमारा पुस्तक मा आपेलू छे नसम जायतो तमे विस्तार्ती तेमा वांची शको छो पची जमीन उपर एनारा प्राणियों अने वनस्पतियोंने बू निवासी लेके बू निवास्थान मा रहे छे उक्यावाईचे अवे बू निवासना किटलाक उदाहरणों मा जोईए तो जंगलों गासना मेदानों रण दरिया किनारों पर्वतिय विस्तारों आ बदा बू निवास केवे के जहां जमीन उपर प्राणियों अने पक्षियों रहता हुए बीजी बाजू वनस्पतियने प्राणियों के जे पाणीमा जीवन जीवे छे त्याने जलिया निवास्थान केवे पाणी एटले जल अथा जल तो जल मा रहता हुए अने जलिया निवास्थान निवास्थान मा रहता प्राणियों के वनस्पति के वाम आवे। त्यमाशूं आवे तो तलाव, पची कलल भुमी, सरोवर, नदी अने समुद्र आ बदा जलिया निवास्थान छे। शुन जोवा मड़े तो खड़को, भुमी, हवा, सुरिय प्रकाश, गर्मी आ बदा अ जैविक गटको छे। जे वनस्पति अने प्राणि जैविक गटको अने बाकी ना अ जैविक गटको जे बद्दा जे निवास्थान मा जोवा मड़े छे। प्रकाश ने गर्मी आ येवा अ जैविक गटको छे के जे तमाम सजीवो माटे अगत्य ना छे। आ निवास्थान यंदर होवा जोईए तो सजीव छे त्या सरण थाती जीवी शक्या छे। कि अजया होगार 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 हो आपको छे तो सजीवा होगार टबद्दा पर सरण येवार टो सजीवा झाल सकते ह।